क्रिकेट की दुनिया यानि Game of Cricket में आपका स्वागत है Game of Cricket में आपको सबसे पहले मिलेंगी क्रिकेट से जूड़ी हर छोटी और बड़ी ख़वर कौतम गंभीर की MS धोनी के साथ तल्खियों से हर कोई वाकिफ है कभी भी गंभीर को धोनी की तारीफ करते नहीं सुना मगर इस बार गंभीर ने ना सिर्फ धोनी की दिल खोल कर तारीफ की बलकि रोहिट शर्मा को महान बलेबाज बनाने के पीछे का पूरा श्रे भी MS धोनी को ही दे दिया भारतिकर के टीम के पूरू आपनर गौतम गंभीर का मानना है कि रोहित शर्मा के जशानदार करियर कश्रे पूरू कप्तान MS धोनी को दिया जाना चाहिए साल 2007 में डेब्यू करने के बाद से रोहित मिडिल ओर्डर में खेलते थे जहां वो लगातार प्रदेशन नहीं कर पा रहे थे लेकिन आपनिंग में आने के बाद से उनके प्रदेशन में दिन रात का बदलावा गया गंभीर ने कहा वो MS धोनी थे जिनोंने रोहित के अंदर की प्रदीबा को पहचाना और उनको बढ़ावा दिया साल 2013 में उन्होंने इस बल्लेबाज को बतो और ओपनर मौका दिया और ये फैसला उनका बिल्कुल सार्थक साबित हुआ गंभीर बोले रोहित को आज दुनिया के सबसे विसफोटक और खतरनाक ओपनर में गिना जाता है जिसका पूरा कपूर अश्रे कहीं न कहीं MS धोनी का है यहाँ आपको बता दे वंडे में रोहित शर्मा के नाम तीन दोहरी शतक हैं जबकि T20 में चार शतक ऐसा करने वाले वो दुनिया के अकेले बलेबाज हैं गौतम गंभीर एक TV चैनल से बात कर रहे थे और इसी दोरान उनोंने कहा आज रोहित शर्मा जहां है महिंदर सिंग धोनी की वज़े से हैं आप टीम मैनेजमेंट और चैन करताओं के बारे में बात करते हैं लेकिन आपका कप्तान अगर आपका समर्थन हासिल करता है तो वो सबसे अच्छा है क्योंकि सब कुछ कप्तान के हाथ में ही होता है इसे बातचीत में गंभीर ने ये भी चाहा कि उन्हें भी अगर ऐसा ही साथ मिला होता तो आज बात कुछ और होती पैसे आपको क्या लगता है क्या धोनी ने गंभीर के साथ गलत किया और क्या सच में रोहित को बनाने के पीछे धोनी का हाथ है आप भी कमेंट जरूर करें